केंद्र ग्री मंत्री अमिच्छा ने सोमवार को उत्रप्रदेश में ताबर तोड जनसभाई की इसी करी में उत्रप्रदेश की सलेमपूर पहुचे केंद्र ग्री मंत्री अमिच्छा ने जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि 70 साल से कॉंग्रेस का अटकाया हुआ राम मंदीर नरींदर मोदी ने बनाया ये चुनाव राम भक्तों पर गोली चलाने वाले और राम मंदीर बनाने वालों के बीच का चुनाव है उन्होंने आगे कहा कि क्या राम भक्तों पर गोली चलाने वाली सपा और कॉंग्रिस को वोट दिया जा सकता है राम मंदिर बनाने वाली नरींद्र मोधी को प्रधान मंद्री अब बनाना है कि यह चुनाव किसके बीच में है यह चुनाव राम भक्तों पर गोली चलाने वाले और राम मंदिर बनाने वालों के बीच का चुनाव सलेंपूरवालो मुझे बताओ राम भक्तों पर गोली चलाने वाले समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस को वोट दे सकते क्या जोड़च बलों दे सकते राम मंदिर बनाने वाले नरेंद्रम मोदी जी को प्रदान मंद्री बनाने वाले